Ram Ram, जय हिंद। देखो, हम यहाँ पे ये नहीं कहना चाह रहे हैं कि लड़कियों की ज़िंदगी आसान है या लड़कियों की ज़िंदगी कैसी है। बहुत सी लड़कियाँ ऐसी भी हैं, बहुत सी जगह पे ऐसी लड़कियाँ हैं जो आज भी सफ़र कर रही हैं, बहुत बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही है। लेकिन इस चीज़ को मतलब इस चीज़ को जो फेमिनिज्म का झंडा उखाड़े घूम रहे हैं, इस चीज़ को कोई नहीं शो करना चाहता, वो ज़बरदस्ती का फेमिनिज्म ले घूम रही हैं। खैर, हम यहाँ पे लड़कों की बात कर रहे हैं, फीलिंग्स की बात कर रहे हैं। देखो, हमें ये लगता है कि जो धरती पे एक जो मतलब बेसलेस फीलिंग मानी जाती है जिसकी, वो एक आदमी है, क्योंकि आदमी की फीलिंग को कोई वैल्यू देता नहीं है। उसका एक उदाहरण देते हैं हम, तुम्हारे पिताजी तुम्हें कभी भी गले नहीं लगाइन होगा, या फिर तुम्हारे पिताजी सामने से आके तुम्हारी कभी तारीफ़ या फिर वो तुम्हारे ऊपर खुश हैं तो उसके लिए कॉम्प्लीमेंट वो कभी नहीं देंगे, वो कभी नहीं देंगे, ठीक है। वो क्या करते हैं, बैक एंड से पूरा सपोर्ट करते हैं, समझ रहे हो, वो पूरा बैक एंड से सपोर्ट करते हैं कि तुम्हें किसी भी तरीके की, वो एक तरीके से तुम अगर ये हो तो तुम्हारे आसपास वो शील्ड बना के रखते हैं, वो तुम्हें दिखती नहीं है। बस वो दिखती इसलिए नहीं क्योंकि वो इतनी हार्ड होती है, स्टील शील्ड जो बना के रखी है वो इतनी हार्ड होती है कि तुम्हें लगता है ये तो मेरा गलती चाह रहे हैं। वो हर तुम इस तरफ मुड़े वहाँ से टकरा गए, यहाँ से मुड़े वहाँ टकरा गए, क्यों? क्योंकि वो तुम्हें प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, इस वजह से ये शील्ड तुम्हें प्रॉब्लम देती है, तुम्हें लगता है कि यार क्या ये। खैर, हम बात में कर रहे हैं फीलिंग्स की। देखो, फीलिंग होती क्या है, फीलिंग हर तरीके की होती है। कभी हो सकता है तुम्हारे पास प्यार की फीलिंग हो, कभी तुम्हारे पास नफ़रत की फीलिंग हो, कभी लड़ाई की फीलिंग हो, कभी क्या गुस्से की फीलिंग हो, ठीक है। हर तरीके की फीलिंग होती है, हर तरीके का इमोशन होता है एक आदमी के अंदर। लेकिन जब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, जब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं खासकर लड़कों की, तो इनकी फीलिंग को एक तरीके से बेसलेस माना जाता है। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न सिंपल सा ये है कि ये है कि जो चीज़ें हैं घर की, देखो रिस्पॉन्सिबिलिटी की जब बात आती है, तुम देखो अगर तुम्हारे घर में तुम्हारे पिताजी नहीं है तो कितना घर डामाडोल हो जाता है, देखा है कभी? वो इस वजह से है क्योंकि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसके पास होगी ना, उसके पास फीलिंग पे रिएक्ट करने का ना तो टाइम होता है और ना ही उसको इतना स्पेस दिया जाता है। अगर तुम रिस्पॉन्सिबल एक आदमी हो अपने घर के, या फिर हम ये कहें कि तुम घर के सबसे बड़े हो, या बड़े नहीं भी हो छोटे भी हो, अगर तुमने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है घर की, तो तुम्हारे पास किसी भी फीलिंग पे रिएक्ट करने का, उस पर बने रहने का टाइम नहीं होता है। मान लो अगर तुम किसी भी एक ब्रेकअप से गुजर रहे हो, ब्रेकअप से गुजर रहे हो, लेकिन तुम्हारे पास घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो तुम अपना ब्रेकअप भी एंजॉय नहीं कर सकते हो। एंजॉय करने का मतलब मेरा ये है कि दोस्तों के साथ चले गए थोड़ा मूड में आने के लिए कि यार क्या हुआ मेरे साथ, ये भी सोचने तक का तुम्हारे पास टाइम नहीं होता है। क्यों? क्योंकि ये एक तरीके से मतलब वैल्यू नहीं है इस चीज़ की कोई। वहीं पे अगर कोई लड़की होती तो उसको फुल सपोर्ट देते हैं उसके दोस्त यार या जो भी हैं, घर में भी कई बार सपोर्ट मिल जाता है कि क्यों उदास हो। लेकिन यहाँ पे लड़कों के साथ ये चीज़ नहीं है, उनको नहीं मिलेगा ये स्पेस, या फिर उनको प्रोवाइड ही नहीं की जाती है ये सब फैसिलिटी। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न क्या है? क्योंकि इनको माना जाता है कि ये घर के पिलर हैं, ये घर के पिलर हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर घर के पिलर हैं तो ये जो फेमिनिज्म का झंडा लिए सब घूम रहे हैं, इसकी ज़रूरत क्या है?
आप भी उसकी बराबरी में आओ, आप भी उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, हो गया बराबर हिसाब किताब। सिर्फ कहने से कि लड़के लड़कियां बराबर हैं ये नहीं होगा, क्योंकि एक चीज़ आप ये देख के चलो कि आज अगर कोई लड़कों को गाली दे के चला जाता है उसको हंसी मजाक में ले लिया जाता है। एग्जाम्पल पे और समझाते हैं, मेरे पास एग्जाम्पल की कमी नहीं, जहाँ बताओगे वहाँ से एग्जाम्पल उठा के तुम्हें दिखा देंगे, ठीक है। अगर एक लड़का है, ठीक है, समझना, एक लड़का है, अगर ये लड़की, ये लड़की, तीन लड़कियों के साथ उसका चक्कर है, मान लो ब्रेकअप हुआ उसके साथ उसके साथ, ठीक है, तो इसमें क्या कहा जाएगा, लड़का यार कैरेक्टरलेस है, मतलब ये तो क्या कहते हैं, लाइन मारता घूम रहा है, ठीक है। अगर लड़की का एक ब्रेकअप हुआ है, किसी भी रीज़न से हुआ हो, एक दो तीन चार जो भी हुए हैं, तो उसमें क्या कहा जाएगा, इसकी किस्मत ख़राब है। क्या है, इसकी किस्मत ख़राब है। क्यों? इसको एक अच्छा लड़का नहीं मिल रहा है इसको। अब ये मत समझना कोई कि मेरी फ्रस्ट्रेशन निकल रही, मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ तो मेरे ऊपर मत डालना। हम सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहे हैं कि आज के टाइम पे लड़के जो जितना अंदर से मरा हुआ महसूस कर रहे हैं ना, वो सिर्फ रीज़न यही है कि फेमिनिज्म वाले एक अपनी एक राग अलाप रहे हैं। फेमिनिज्म बहुत सही चीज़ है, लड़कियों की एम्पावरमेंट की बात, एम्पावरमेंट की बात होती है, बहुत बढ़िया है, लेकिन वो दोनों तरफ से होनी चाहिए ना फिर, कि रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लो, फिर अगर तुम्हें बराबर चाहिए चाहिए तो उस तरीके की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी तो लो। खैर, हम मेरे साइड से हम इतना ही समझा सकते थे। लड़कों के लिए बस यही है, लड़ते रहो, बाकी तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं है, इस चीज़ को मान के चलो। जिस दिन तुमने कमाना बंद कर दिया, सामने वाले को खुश रखना बंद कर दिया, तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं है। Ram Ram, जय हिंद।